योगी सरकार जहाए एक तरफ भू माफियां के बिरुद नकेल किस्ते नजर आ रही है वहीं योगी सरकार के माथटों की पकड़ माफिया भवानी पर कंजोर प्रती नजर आ रही है इसका सीधा उधारर कानपुर विकास प्राधिकरण के जोन चार अंतरगत सत्वरी गाउं में इस चित करोलों की बेस कीमती सरकारी भूमी बया कर रही है जिस पर वर्सों से माफिया भवानी आदो कब्जा जमाए बैठा है ऐसा नहीं है कि इस बेस कीमती भूमी पर कानपुर विकास प्राधिकरण की नजर नहीं पड़ी कानपुर विकास प्राधिकरण के दोरा इस बेस कीमती भूमी के माफिया के कब्जे से मुक्त तो कराया गया लेकिन जादा दिनों तक इसकी देगवाल नहीं कर सका जिसके फल्सरूप माफिया भवानी एक वर फिर सरकारी भूम पर काविज हो गया सूत्र बताते हैं कि सरकारी भूम पर कवारी वाले को बसा कर महिने की लाकों की आंदनी तक के रास्ते माफिया भवानी ने खोल रखे हैं पुलिस प्रासासन में अच्छी पकल रखने वाले भवानी के खिलाप अभी तक कोई ठोस कारवाही देखनों को नहीं मिली गौर्तलाबे की माफिया भवानी यादों के ऊपर वर्स 2007 में गंगेश्टल लगी थी इतना ही नहीं सरकारी तार चोरी करने के मामले में वह जेल भी गया था वर्स 2014 में माफिया के बिरोद मुकदमा दर्ज हुआ वर्तमान में धारा 308-325 जैसे गंबीर धारा पर भवानी यादों के बिरोद मुकदमा दर्ज है भवानी यादों पर सरकारी जमीन पर कब्जा कर मकान बनाने का गंबीर आरोप है इतना ही नहीं भवानी ने सरकारी जमीन को अपने कब्जे में लेकर कवारी वाले को भी दे रखा है जिससे प्रतिमा मोटा किराया माफिया वसूलता है अब बने रहे हमारे चैनल के साथ हमारा चैनल बहुत जल्दी सत्वरी के और भी गुमाफ्यों के नाम जल्द उजागर करने जा रहा है ब्यूल रिपोर्ट आई पियन